मध्यपरदेश चुनाव से पहले 20 पी से कटेगा इन दिगज नेताओं का टिकट इस वक्त की बहुत बड़ी खबर दरसल आपको बता दे मध्यपरदेश विधान सभा चुनाव से पहले टिकट की आस लगाए बैठे भासपा विधायक मंतरी और वरिष नेताओं को पार्टी जटका दे सकती है एसे नेताओं जो 65 से 70 वर्ष की उम्र पार कर चुके हैं एसे नेताओं का टिकट काटा जा सकता है हाला कि 65 से कब उम्रवाले नेताओं और विधायकों को मौका दिया जा सकता है बीजेपी मध्यपरदेश विधा सभा का चुनाओ गुजरात फार्मूले पर लड़ना चाहती है लेकिन उम्र का फार्मूले लागू करना MP में बीजेपी के लिए आसान नहीं है दर असल उम्रवाला फार्मूले यदि भासपा MP में लागू करती है तो प्रदेश के कई उम्र दरार निता नाराज हो शकते हैं ऐसे में चुनाओ में बिरोध की इस्ति बन शकती है बताया जरहा है कि भासपा में पैसट से सत्तर की उम्र पार कर चुके निताओं की एक सुची तयार की है वहीं एक सुची पैसट से कम उम्र वाले दावेदारों की तयार की है भासपा सर्वे के आधार पर ही प्रत्यासियों का चैन करेगी पार्टी सुत्रों के अनुसार बताया जरहा है कि शंधिया समर्थक मंत्री तुलसी सिलावट 65 साल के हो चुके हैं ऐसे में अगर उनका टिकेट पक्का होता है तो 65 साल वाले नेताओं और विधायकों को खत्रा कम होंगा माना यवी जरहा है कि तुलसी सिलावट को भास पर टिकर दे सकती है क्योंकि सिलावट केंद्री मंत्री जो तरह दित शंधिया के सबसे करीबी हैं पार्टी सुत्रों का कहना है कि बीजेपी 70 वर्स की उम्रपार कर चुके निताओं के टिकर काटनी के तयारी कर रही है हाला कि 70 उम्रकी सुची में सिराज सरकार के मंत्री गोपाल भारगों का नाम भी सामिल है ऐसे में अगर उनका टिकर करता है तो उनके बेटे अभिसेग भारगों को टिकर दिया जा सकता है लेकिन भास्पा में परिवार वाद के नियम चलते बीजेपी को रहली विधान सभ करती है तो बीजेपी महिला ने त्रियों को जादा डिकर दे सकती है क्योंगी सरकार के लाटली बाना और लाडली लक्ष में योजना के शत्तर के उम्र पार कर चुके हैं वही नीना बर्मा 65 साल का आकड़ा पार कर चुकी हैं